Modi surname केस में सूरत के सेशंस कोर्ट ने याचिका खारिज करने के बाद अब राहुल गांधी हाईकोर्ट में जाने की को कर रहे हैं और अपील करेंगे। और राहुल गांधी ने मेट्रोपॉलिटन कोर्ट के उस फैसले को भी रद्द करने की अपील की थी जिसमें उन्हें दो साल की सजा सुनाई गई है।
लेकिन सेशंस कोर्ट ने यह कहकर राहुल गांधी की अपील खारिज कर दी कि सजा पर रोक लगाने के अधिकार का इस्तेमाल बहुत सावधानी से होना चाहिए। सेशंस कोर्ट ने कहा कि राहुल गांधी ने सजा पर रोक लगाने की याचिका में ऐसे ठोस तर्क नहीं दिए हैं जिनके आधार पर उनकी अपील मंजूर की जा सके।
हालांकि राहुल गांधी को अभी जेल नहीं जाना पड़ेगा क्योंकि सेशंस कोर्ट ने उन्हें जमानत दे दी है। कांग्रेस के वकील और प्रवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा है कि कानूनी लड़ाई अदालत में लड़ी जाएगी और सियासी जंग राजनीति के मैदान में जारी रहेगा। उन्होंने कहा,
और क्या उन्होंने कहा यह भी हम आपको बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस फैसले से राहुल गांधी डरने वाले नहीं हैं, वो नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोलते रहेंगे।
तो फिलहाल राहुल गांधी को जमानत मिली हुई है, लेकिन खारिज होने के बाद सेशंस कोर्ट में याचिका अब राहुल गांधी की ओर से हाई कोर्ट में अपील की गई है।
कारण दिए गए हैं इस निर्णय में वो बिल्कुल संदिग्ध हैं, गलत हैं, कानूनी रूप से मैं कह रहा हूं। और जो बार-बार ओबीसी के विषय में टिप्पणियां की जा रही हैं, उनका उल्टा असर अब हो रहा है। सभी लोग समझते हैं कि ओबीसी समुदाय के लोगों ने ये समझ लिया है कि मोदी जी और सत्तारूढ़ बीजेपी किस प्रकार से उनके नाम का दुरुपयोग कर रहे हैं। दो वर्ष का मैक्सिमम दंड देना जो कभी सुना नहीं गया, कभी हुआ नहीं मानहानि के क्षेत्र में। इससे अगर कोई भी समझता है कि राहुल गांधी की आवाज़ रुकेगी, झुकेगी, साइलेंट होगी, तो वो न राहुल गांधी को जानते हैं न कांग्रेस को समझते हैं।
जब अपीलिएट कोर्ट से जजमेंट आता है तो एक बात स्पष्ट होता है कि this was not death of democracy of India, this is a blow on the arrogance of the Gandhi family. ये लोकतंत्र समाप्त नहीं हुआ है, ये जो घमंड है गांधी परिवार का और खास करके राहुल गांधी का, उसके ऊपर एक बहुत बड़ा आघात है कोर्ट के माध्यम से।
India TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।